Hello everyone, this is Tanuja ma'am. Today we will study about the organism and the environment around. <clears throat> हम लोगों को पता है कि organism है, organism जनरली एक environment में रहता है and organism and the environment इन दोनों का क्या होता है, इंटरेक्शन होता है। इसमें हम लोग देखेंगे ecology at the level of the organism is basically the study of the animal और plant physiology which help us to understand how the organism are adapted to their environment. हम लोगों को पता है कि इकोलॉजी में हम लोग जनरली हम लोगों ने स्टडी की है ecology the study of the interaction among the organism and between the organism and their physical environment. Organism के बीच की स्टडी की है हम लोगों ने इकोलॉजी में एंड उसके सराउंडिंग का जो भी इन environment है इसके साथ क्या इंटरेक्शन हुआ है। हम लोग <clears throat> ecology is at the level of the organism is basically the study of animal और प्लांट फिजियोलॉजी। इसमें हम लोगों ने animal and the plant physiology की स्टडी की है which help us to understand how the organism are adapted to their environment. इसमें organism environment के साथ किस तरीके से अडाप्ट करता है and not only for the survival but also for the propagation. Organism environment में रहता है बट उसकी एक जो बेसिक जो एम है जस्ट सर्वाइवल ही नहीं है, सर्वाइवल सर्वाइवल के लिए तो organism environment में रहता है but generally for the multiplication. और सेकंड एंड क्या होता है, मल्टीप्लिकेशन। मल्टीप्लिकेशन मीन्स क्या, तो वन organism से न्यू organism किस तरीके से प्रोड्यूस होगा इसे हम लोग बोलते हैं मल्टीप्लिकेशन। इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं कि जो organism है हम लोगों को क्यों स्टडी करना है इकोलॉजी की, तो organism खुद को environment में अडाप्ट करता है किसके लिए, फॉर the survival, life जीने के लिए, और उसके साथ साथ उसकी जो मल्टीप्लिकेशन है तो न्यू इंडिविजुअल किस तरीके से प्रोड्यूस हो सकते हैं इस प्रोडक्शन के लिए भी वो environment में रहता है। यहाँ पे आप लोगों को एक डायग्राम गिवन है और यहाँ पे आप लोगों को बताया गया है <clears throat> distribution of major biomes with respect to the annual temperature and the precipitation. अभी यहाँ पे देखिए आप लोगों को डायग्राम में मैनुअल प्रिसिपिटेशन, अदरवाइज इसे रेल रेनफॉल भी हम बोल सकते हैं in the centimetre. Rainfall generally centimetre से हम लोग काउंट करते हैं। एंड इधर हम लोगों को टेम्परेचर दिया है, mean annual temperature, annual temperature दिया है। और ये जनरली टेम्परेचर जो है ये किस तरीके से वेरी हो रहा है, तो हम लोग बोल सकते हैं जो, जो भी <clears throat> स्नो, जहाँ पे स्नो गिरता है तो वो एरिया में temperature near about zero, zero से भी नीचे होता है, below the zero, zero minus five minus ten minus fifteen तक, उसके भी नीचे टेम्परेचर जाता है। और उसके ऊपर वेरीज अगर होना है five ten fifteen twenty, fifteen twenty two twenty five thirty, इस तरीके से टेम्परेचर वेरीज हो रहा है। तो यहाँ पे हम लोगों ने देखा है कि टेम्परेचर के अकॉर्डिंग फॉरेस्ट जो है उसका जनरली डेवलपमेंट होता है। हम लोग बोलेंगे वहाँ पे मेजर बायोमीज का डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होता है। तो <clears throat> जनरली ये जो टेम्परेचर है बिलो द ज़ीरो, तो minus five minus ten Arctic and the alpine tundra, हम लोगों ने देखा है कि टुंड्रा एंड तैगा रीजन, उस वहाँ पे इस तरीके से टुंड्रा रीजन में ट्रीज दिखते हैं। एंड <clears throat> सेकंड जो है coniferous forest, coniferous forest means क्या, तो हम लोग बोल सकते हैं कि वहाँ पे जनरली कोनिफर्स लाइक ट्री दिखते हैं। नेक्स्ट है यहाँ पे हम लोग बोलेंगे कि temperate forest near about ten to fifteen degree twenty two degree इस तरीके से टेम्परेट फॉरेस्ट। एंड नेक्स्ट है tropical forest and desert. Desert में हम लोग बोल सकते हैं कि टेम्परेचर कैसा होता है, बहुत ज़्यादा होता है, टेम्परेचर वेरीज हो, हो जाता है, इंक्रीज होते रहता है डेजर्ट में थर्टी के ऊपर। एंड नेक्स्ट है ग्रासलैंड। इस तरीके से ये जो फॉरेस्ट है हम लोग को अकॉर्डिंग टू द रेनफॉल यहाँ पे, और इधर आप लोगों को ये दिया है रेनफॉल किस तरीके से गिरी है, fifty to hundred, between one fifty two hundred centimetre, two fifty, three hundred, three fifty, four hundred and the four fifty, इस तरीके से टेम्परेचर वेरीज हो रहा है। You have studied in earlier classes about the rotation of the earth around the sun and the tilt of the its axis causes the season. हम लोग देखते हैं कि ये जो अर्थ सर के सन के अराउंड रोटेशन लगा रही है, उसके अकॉर्डिंग हम लोग देखते हैं सीजन आते हैं हमारे summer, winter, rainy season and the season with the annual variation in the precipitation in the form of rain and the snow. और हम लोग देखते हैं ये जो सीज़न है इसमें हम लोग देखते हैं ये सीज़न में एनुअल वेरिएशन होता है एंड हम लोग देखते हैं कि कभी रेन गिरती है and generally and the snow भी गिरता है। Give rise to the formation of the major biome of the earth like the desert, rainforest, grassland and tundra etcetera. और ये रेन फॉर्मेशन के वजह से हम लोग बोलते हैं स्नो कभी गिरता है कभी रेन गिरती है, तो इसकी वजह से क्या प्रोड्यूस होता है, मेजर बायोमीज प्रोड्यूस होता है, हो जाता है ऑन द अर्थ। और किस तरीके से डेजर्ट बनता है, रेन गिरता है। डेजर्ट कहाँ पे, जहाँ पे ज़्यादा रेन नहीं है, रेन है, रेन फॉरेस्ट है। नेक्स्ट है ग्रासलैंड है and the tundra region and etcetera. इस तरीके से ये ऑल रीजन डिपेंड है on the basis of the annual precipitation. इसे जनरली हम लोगों ने रेनफॉल बोला है। Regional and the local variation within each biome lead to the formation of the variety of the habitat. और हम लोग बोल सकते हैं कि लोकल वेरिएशन, इसमें वैरायटी ऑफ द वेरिएशन है, वेरिएशन मीन्स डिफरेंस नहीं, इसकी वजह से हैबिटेट दिखते हैं। हम लोग देखते हैं कि स्नेक जो है जनरली एक छोटा सा, जनरली स्नेक जो है एक पर्टिकुलर एरिया होल बनाता है और होल के इनसाइड रहता है। इस तरीके से <clears throat> जैसे organism का शेप है, स्ट्रक्चर है, उसके ऊपर जनरली उसका हैबिटेट डिपेंड है। हम लोग बोलते हैं कि लॉयन, लॉयन किसमें रहता है, बड़ी सी गुफा होती है उसमें लॉयन रहता है। एंड डिफरेंट डिफरेंट बर्ड्स जो है नेस्ट में रहते हैं। तो हैबिटेट, हैबिटेट उनका डिफरेंट है। एंड हैबिट और हैबिटेट, हैबिट मीन्स रहने की हैबिट एंड हैबिटेट मीन्स उसकी हैबिट मीन्स क्या, एक पर्टिकुलर हम लोग बोल सकते हैं कि particular home and habit, home and habit and habitat. And <clears throat> इसमें हम लोग बोल सकते हैं रहने की, अ, रहने का प्लेस और उनका प्लेस के साथ interaction. Major biome of the earth shown in figure 13.1 on the earth life exist and even in the extreme and harsh habitat like the scorching desert of the Rajasthan. हम लोग बोल सकते हैं कि जो राजस्थान एरिया होता है वहाँ पर भी बहुत हॉट एरिया होता है, तभी भी वहाँ पे हम लोग देखते हैं स्नेक दिखते हैं, कैमल दिखते हैं। तो इतने हॉट एरिया में भी एनिमल क्या करते हैं, खुद को एडजस्ट करते हैं वो अकॉर्डिंग टू द टेम्परेचर।
खुद को वहाँ पे एडजस्ट करते हैं। Perpetually rain soak forest of the north eastern state and high mountain tops of the Himalaya. Rain जो है <clears throat> north forested and high mountain tops of the Himalayas यहाँ पे हम लोग को दिखती है। Here we must remember that it is not only the physic physico chemical component abiotic component. हम लोग देखते हैं <clears throat> अबायोटिक कंपोनेंट मीन्स क्या, तो जो नॉन लिविंग कंपोनेंट है इसे हम लोगों ने अबायोटिक कंपोनेंट बोला है। और ये जनरली क्या बनाते हैं, habitat of the organism, but the habitat also include the biotic component. Only non living thing he habitat नहीं बनाते हैं, तो उसके साथ साथ बायोटिक कंपोनेंट भी हैबिटेट बनाने में अपना पार्टिसिपेशन करते हैं। इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि कौन से कौन से है living thing, biotic component, they are the plants, next है pathogen, parasite and the predators of the organism. हम बोलते हैं प्लांट, प्लांट को हम लोग लिविंग थिंग बोलते हैं क्योंकि वो ग्रोथ शो करते हैं। तो नेक्स्ट है पैथोजिन। पैथोजिन मीन्स क्या, तो हम लोग बोलते हैं कि ड्यू टू द पैथोजन हम लोगों को कुछ इन्फेक्शन हो जाता है, viral infection, fungal, amoeboidal, amoeboidal infection हो जाता है pathogen. And the parasite, parasite means दूसरे के बॉडी पे ग्रो करने वाला है। फॉर एग्जांपल लीच जो है ये कैसा है, पैरासाइट है, दूसरे के बॉडी के ऊपर रहता है। एंड जनरली क्या करता है, ब्लड सक करता है। And the predators of the organism, predator and the prey, ये तो मोस्ट इम्पोर्टेंट फिनोमिना है इन द नेचर का। <coughs> प्रे मीन्स क्या, तो जनरली जो मरता है उसे प्रे बोलते हैं एंड प्रेडेटर जो उसे मारता है इसे प्रेडेटर बोलेंगे। इस तरीके से we assume that over a period of time the organism had through the natural selection evolve adaptation to optimize its survival and the reproduction in its habitat. हम लोग देखते हैं period of time, over period of the time the organism had through natural selection, हम लोग बोलते हैं natural selection and the evolve adaptation to optimize its survival and the reproduction in its habitat. हम लोग इसमें नेचुरल सिलेक्शन की जो थ्योरी है, Darwin theory of the natural selection, ये नेचुरल सिलेक्शन में बताया गया है कि जो भी <coughs> जो भी organism environment में रहने के लिए कैपेबल है, उसमें एनर्जी है, तो वही जनरली environment में सर्वाइव हो सकता है, अदरवाइज उसकी क्या हो जाएगी, डेथ हो जाएगी। एंड एडाप्टेशन, एडाप्टेशन भी करना पड़ेगा, जैसे डेजर्ट में रहते हैं तो जनरली वहाँ पे एडाप्टेशन करना पड़ेगा। अगर आर्टिक अंटार्कटिक रीजन में रहते हैं तो हम बॉडी के ऊपर जनरली हेयर्स होते हैं और डीप हेयर फर होते हैं, वहाँ पे हम लोग देखते हैं पोलर बियर, तो वह फर से वो खुद को अडाप्ट करते हैं। अगर हम लोग वहाँ पे जाते हैं तो हम लोग बहुत सारे वुलन क्लॉथ वहाँ पे पहनेंगे, इस तरीके से हम लोग उस वहाँ पे अडाप्टेशन करने करेंगे। And optimize survival and the reproduction and its habitat, और सर्वाइवल के बाद रिप्रोडक्शन हो, हो सकता है इन द हैबिटेट। यहाँ पे आप लोगों को habit and, habit and niche, habit and niche यहाँ पे आप लोगों को एक पॉइंट गिवन है। Habitat, what is habitat? Habitat is a place of this of the set of the environmental condition around the organism to which it must adapt to survive as a, uh, <clears throat> prospers. Habitat ये क्या है, एक पर्टिकुलर प्लेस है और the set of the environmental condition है, एक पर्टिकुलर एनवायरमेंटल कंडीशन का सेट है around the organism to which it must adapt to survive and the prosper. ये जनरली वहाँ पे सर्वाइव करेगा। And the term niche is use to denote the functional role play in the organism in in its environment. Habitat ये एक प्लेस है और नीचे क्या है, इसमें ये जनरली क्या कर रहा है, एक फंक्शनल रोल प्ले, प्ले कर रहा है organism. J Grinnell in 1917 niche include the various aspect of the life of an organism like diet, shelter etcetera. हम लोग बोलेंगे नीचे क्या है तो हम लोग बोलते हैं various aspects of the life of the organism, और उसमें हम लोग बोल सकते हैं कि डाइट कैसा है organism का, उसके वजह से। उसके बाद शेल्टर, शेल्टर मीन्स क्या, तो हम लोग बोलते हैं कि, अम, शेल्टर मीन्स उसे जनरली होम ही बोल सकते हैं, uh, and <coughs> etcetera. The habitat define the physical space of the organism with the other living और द नॉन लिविंग फैक्टर. जनरली ये जो हैबिटेट है ये जनरली क्या डिफाइन कर रहा है, a particular physical space of organism with the other, uh, living और द नॉन लिविंग फैक्टर, लिविंग और नॉन लिविंग फैक्टर के साथ एक पर्टिकुलर स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है, इसे हैबिटेट बोलेंगे। Which include the describe how that organism is linked with its physical and the biological environment. इसमें हम लोग बोल सकते हैं कि जो organism है ये किस तरीके से physical and physical and the biological environment के साथ लिंक है इन द Colloquial language, habitat is a postal address while niche is a profession of the organism. हम लोग बोल सकते हैं जो हैबिटेट है पोस्टल एड्रेस है, मीन्स क्या हैबिटेट में रहता है, एंड इन niche is a profession of the organism. Profession means क्या, तो हम लोग बोलते हैं organism किस तरीके से इंटरेक्ट करता है, क्या करता है। यहाँ पे आप लोगों को डिफरेंस गिवन है, it is difference given between the habitat and niche. ये हम लोग देखते, देखेंगे। ये डिफरेंस इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, ये आप लोगों को नोट डाउन करना है कॉपी में एंड याद रखना है habitat and the niche. Habitat, habitat is an area where the species lives and interact with the other factor and the prospers. लोग बोल सकते हैं ये जो हैबिटेट है ये जनरली एक पर्टिकुलर एरिया है और यहाँ पे स्पेसीज क्या कर रहा है, वहाँ पे रह रहा है एंड इंटरेक्ट कर रहा है with the other factor, other factor के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। और इसके कंपैरिजन में नीचे किसे बोलेंगे, niche is a concept of how an organism lives और survive in the environmental condition. Generally habitat में रह रहा है, एरिया है, एंड नीचे में जनरली ये कैसा किस तरीके से सर्वाइव कर रहा है in the particular environmental condition से। Habitat consist of the numerous niches and habitat में बहुत सारे नीचेस हो सकते हैं and niches do not contain the such component, और नीचेस में कोई हैबिटेट नहीं है। Effect of the temperature, rainfall and the other abiotic factor. Generally इसके ऊपर टेम्परेचर है, रेनफॉल है and the other abiotic factor है, इसका इफेक्ट होगा। एंड नीचे में flow of the energy from one organism to the other through the ecosystem. इसमें एनर्जी का फ्लो हो जाएगा from one organism the other, एक से अदर मीन्स एक वन organism. जैसे फॉर एग्जांपल हम लोग बोल सकते हैं कि प्लांट के ऊपर एनिमल डिपेंड है और एनिमल के ऊपर बड़े एनिमल डिपेंड है, तो एनर्जी प्लांट में जो भी एनर्जी है वो एनिमल लेगा, एनिमल के एनिमल से एनर्जी ट्रांसफ़र हो जाएगी दूसरा बड़ा एनिमल, इस तरीके से एनर्जी का ट्रांसफ़र होगा through the ecosystem. Habitat support the numerous species at a time. Habitat क्या करेगा, न्यूमरस स्पेसीज है इसे सपोर्ट करेगा एट अ टाइम एंड नीचे support single species at a time. और ये नीचे क्या करेगा, सिंगल स्पेसीज को सपोर्ट करेगा at a time. Habitat is a physical place. Habitat को हम लोग क्या बोल सकते हैं, it is nothing but the physical place. और नीचे इसको हम लोग क्या बोल सकते हैं, niche is an activity perform by the organism. Habitat क्या है, एक फिजिकल प्लेस है और नीचे क्या है, एक पर्टिकुलर एक्टिविटी जो कि organism ने परफॉर्म की है। Habitat is not a species specific. Habitat जो है हम लोग बोल सकते हैं।
कि ये जो हैबिटेट है ये जनरली पर्टिकुलर स्पेसीज के लिए, पर्टिकुलर हम लोग बोल सकते हैं गुफा जो है वो लॉयन के लिए, उसमें टाइगर भी रह सकता है कुछ टाइम के लिए और दूसरा organism भी आके रह सकता है। स्पेसीज के लिए स्पेसिफिक नहीं है। और नीचे is a species specific, niche मीन्स क्या, नेस्ट, नेस्ट में कौन रहेगा, बर्ड ही रहेगा, उसमें कोई लॉयन डियर आके रहने वाला नहीं है। इस तरीके से हम लोग बोल सकते हैं। ये जो बेसिक डिफरेंस है फिर से रिवाइज करते हैं। हैबिटेट क्या है, हैबिटेट इज एन एरिया, ये पर्टिकुलर एरिया है where the species lives and interact with the other factor. यहाँ पे रह रहा है स्पेसीज और अदर फैक्टर के साथ इंटरेक्ट कर रहा है। और नीचे ये कंसेप्ट है of an organism, how it lives और the survive in a environmental condition. Habitat consist of the numerous niches. Habitat में न्यूमरस नीचेस प्रेजेंट है and niches do not contain the such component. Niches में कोई ऐसे कंपोनेंट प्रेजेंट नहीं है। Effect of the temperature, rainfall and other abiotic factor. Generally temperature, rainfall and other abiotic factor का इसमें इफेक्ट होगा और इसमें flow of the energy from, from one organism to the other, other one organism to the other organism energy का ट्रांसपोर्ट है। And <clears throat> habitat support the numerous species at a time. Habitat क्या कर रहा है, न्यूमरस स्पेसीज को सपोर्ट कर रहा है एट अ टाइम में। एंड niche support a single species at a time. Habitat is a physical place. ये हैबिटेट क्या है, एक पर्टिकुलर फिजिकल प्लेस है, while niche is a activity perform by the organism. And habitat is a not species specific. ये पर्टिकुलर स्पेसीज के लिए स्पेसिफिक नहीं माना जाएगा। और हम लोग बोल सकते हैं niches, niches is a species specific. हम लोग बोल सकते हैं जैसे एग्जाम्पल बताया है कि पर्टिकुलर हैबिटेट है, वहाँ के, वहाँ पे स्नेक का हैबिटेट है, वहाँ पे रैट भी जाके रह सकता है, दूसरा भी आके रह सकता है। और नीचे जो है स्पेसीज स्पेसिफिक, तो नेस्ट में जनरली बर्ड्स ही रहते और बड़ा एनिमल नहीं रह सकता। इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पे बेसिक डिफरेंस पॉइंट लिखे देखे हैं, ये आप लोगों को स्टडी करने हैं। नेक्स्ट है definition of the habitat, definition of the niche हम लोग नेक्स्ट क्लास में स्टडी करेंगे।